हेलो एवरीवन, आज है ट्वेल्थ अप्रैल और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Yes Bank के बारे में। देखिए, चौबीस रुपये का शेयर है और पिछले कुछ टाइम से लंबे समय से ये चर्चा में रहा भी है। तेज़ी आती है, गिरावट आती है, तेज़ी आती है, गिरावट आती है। हैरानी तब होती है जब गोल्डमैन सैक्स, जब ये शेयर अट्ठाईस रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा था और गोल्डमैन सैक्स यहाँ पर बेचने की बात करते हैं और शेयर सीधा गिरकर नीचे की तरफ आता है और सोलह रुपए का टारगेट गोल्डमैन सैक्स यहाँ पर देते हैं। अभी धीरे धीरे कोशिश कर ही रहा था वापस तेज़ी दिखाने की, लेकिन पिछले चार ट्रेडिंग सेशन से अगर आप देखोगे तो बहुत ही साइलेंटली ये नीचे जा रहा है। कोई उतनी बड़ी गिरावट नहीं आती इंट्राडे में, लेकिन फिर भी चार दिनों में ये अगर आप देखोगे तो पच्चीस रुपए से बहुत ही साइलेंटली नीचे गया है, बहुत ही साइलेंटली। बात करेंगे उसके बारे में, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो Yes Bank का शेयर चौबीस रुपये के आसपास ट्रेड ज़रूर कर रहा है। आज देखा जाए तो आधे परसेंट की गिरावट यहाँ पर देखने को मिली है। पिछले एक महीने के अंदर साढ़े छः परसेंट का ग्रोथ है। बीस रुपये से बेहतरीन तेज़ी आई थी, पच्चीस पे गया था ये, मतलब कह सकते हैं कि बीस परसेंट की तेज़ी दिखा, इसने दिखाई थी, बीस से पच्चीस परसेंट की। लेकिन बाद में क्या हुआ, फिर से यहाँ पर गिरावट शुरू हो गई। और अगर आप एक साल का ग्राफ देखो तो सत्तावन परसेंट का ग्रोथ है, लेकिन बहुत ही कम टाइम में पैसा डबल भी करा था। पंद्रह रुपए से ऐसी तेज़ी दिखाई थी कि बत्तीस पर भी गया था, तो बहुत ही कम टाइम में डबल हुआ था पैसा, वापस से गिरावट यहाँ पर बनी थी। और जब ये गिर रहा था तकरीबन सत्ताईस रुपये के करीब था, गोल्डमैन सैक्स की कमेंट्री आई थी, तब मैंने भी कहा था कि हाँ गिरावट एक्सपेक्टेड है इसके चलते, लेकिन गोल्डमैन सैक्स का जो सोलह रुपये का टारगेट है वहाँ तो ये कतई नहीं जाएगा। हो सकता है कि बीस बाईस रुपए के आसपास एक सपोर्ट बन जाए और वहाँ से तेज़ी आ जाए, और ऐसा हुआ भी था। बीस रुपए के करीब गया, भी मतलब बीस रुपए के करीब गया और वापस से तेज़ी देखने को मिली। पच्चीस रुपये पर गया है और देखा जाए तो वो भी एक रजिस्टेंस वाला लेवल है। और मैंने तब भी कहा था कि इससे पहले भी पच्चीस रुपये के लेवल ने इसको परेशान करा था, जब तेज़ी आई थी यहाँ पर पच्चीस रुपये के लेवल ने परेशान करा था, वापस से गिरावट आई थी। इस बार पच्चीस रुपये का लेवल इंपॉर्टेंट होगा और वहाँ से एक रेजिस्टेंस क्रिएट हुआ, वहाँ से दोबारा डिक्लाइन देखने को मिला और शायद कुछ टाइम और ये नीचे की तरफ जा सकता है। लेकिन जो सपोर्ट यहाँ पर अभी भी जो इनिशियल सपोर्ट है वो बीस रुपये से लेकर बाईस रुपये के आसपास इंटैक्ट रह सकता है। वहाँ से एक इनिशियल बाइंग जनरेट हो सकती है। उसके बाद एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जो है वो सोलह से सत्रह रुपये के बीच में होगा और अगेन वो एक बेहतरीन सपोर्ट होगा। उससे नीचे जाने के आसार तो इसके ना के बराबर है। वॉल्यूम्स अगर आप देखोगे तो तेरह साढ़े तेरह करोड़ से भी ज़्यादा के शेयर ट्रेड होते नजर आए। देखो बड़ी क्वांटिटी में ट्रेडिंग चल रही है। आज बाजार में गिरावट है, अगर आप देखो तो आज बाजार में काफ़ी गिरावट रही, लेकिन एक्चुअली में स्मॉल कैप मिड कैप में उतनी बड़ी गिरावट नहीं है। ज़्यादातर जो गिरावट है वो लार्ज कैप में आज ज़्यादा देखने को मिली। कंपनी अगर आप देखो, बैंक देखो तो सत्तर हज़ार करोड़ के आसपास का इसका मार्केट कैप है और धीरे धीरे जब करेक्शन आ रहा है तो मार्केट कैप भी उस तरीके से कम होता नजर आ रहा है। बैंक के बारे में नज़र करें तो देखिए, according to money control user साठ परसेंट लोग कह रहे खरीदारी करो, बीस परसेंट लोग कह रहे बेचो और भाग जाओ, बीस परसेंट लोग कह रहे होल्ड करो। यहाँ पर अगर आप इनके नतीजे के बारे में देखें, क्योंकि देखो अभी के नेक्स्ट क्वार्टरली जो रिजल्ट है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, तो तारीख आ चुकी है सत्ताईस अप्रैल को इनके नतीजे आने वाले हैं, मतलब पंद्रह दिनों बाद इसके रिजल्ट्स आने वाले हैं और वो दिन बहुत बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है, क्योंकि देखो एक्सपेक्टेशन बहुत हाई है इस कंपनी से। वैल्यूएशन भी अगर आप देखो तो काफ़ी हाई वैल्यूएशन के ऊपर है ये, भले ही चौबीस रुपये आपको देखने में सस्ता लग सकता है, लेकिन एक्चुअली में अगर आप वैल्यूएशन निकालोगे तो ये सस्ता नहीं है, ये महंगा है। और यही वजह है कि थोड़ा बहुत अप्स एंड डाउन्स होगा रिजल्ट्स के बाद, खास अगर नंबर किस तरीके से आते हैं। अगर आप वैल्यूएशन देखोगे तो इसका जो पी है वो अड़सठ का है, जो कि काफ़ी महंगा है सेक्टर पी इक्कीस के मुकाबले। कोई भी एनालिस्ट खरीदारी करने की यहाँ पर बात नहीं कर रहा, क्योंकि जो लेवल अभी आ, जिस लेवल पर ये है वो एक रेजिस्टेंस वाला लेवल है चौबीस से पच्चीस रुपए का। फिनेंशियल्स अगर आप देखोगे इसके, तो फिनेंशियल्स इनके रेवेन्यू में लगातार तेज़ी है, कोई शक की बात नहीं उसमें। आठ हज़ार दो सौ पैंतालीस करोड़ के आसपास के रेवेन्यू रहे थे, जो इससे पहले सात हज़ार नौ सौ करोड़ थे, उससे पहले सात हज़ार छः सौ करोड़ थे, उससे पहले सात हज़ार दो सौ करोड़ थे, उससे पहले आठ हज़ार नौ सौ करोड़ थे। तो लगातार रेवेन्यू ज़रूर बढ़े हैं, लेकिन प्रॉफिट्स प्रॉफिट नहीं बढ़ा उनका। देखिए जब इनका सात हज़ार दो सौ करोड़ का था तब दो सौ करोड़ का रेवेन्यू था। इवन जून में जब सात हज़ार छः सौ करोड़ का इनका रेवेन्यू था तब साढ़े तीन सौ करोड़ का प्रॉफिट था। तो देखा जाए तो कम हुआ है प्रॉफिट इनका, रेवेन्यू बढ़ा लेकिन प्रॉफिट नहीं आया। तो यहाँ पर प्रॉफिट और ज़्यादा इनको कमाने पड़ेंगे, अगर नहीं कमा पाएंगे दिक्कत होगी। अभी एक्सपेक्टेशन बहुत ज़्यादा हाई ज़रूर है इस बैंक से। अभी मार्च क्वार्टर के नंबर भी इंटरेस्टिंग होंगे कि वो कैसे आते हैं। देखो एक्सपेक्टेशन काफ़ी हाई है, तीन सौ करोड़ से ज़्यादा के ही इनके प्रॉफिट्स दिखने चाहिए। अगर ऐसा होगा तो अच्छी बात होगी, नहीं होगा तो दिक्कत होगी। हालांकि मैं ये एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि रेवेन्यू में तो तेज़ी आएगी ही आएगी। मार्च का भी रेवेन्यू जो होगा वो क्वार्टर के मुकाबले भी ज़्यादा होगा, यानी ईयर के मुकाबले भी ज़्यादा होगा। यहाँ पर मुझे लगता है कि प्रॉफिट्स में देखना इंटरेस्टिंग होगा कि वो किस तरीके से देखने को मिलता है, वो किस दिशा में जाता हुआ नज़र आता है। शेयर होल्डिंग के बारे में देखें तो जो प्रमोटर थे राणा कपूर एंड फैमिली, वो तो भैया बेच बाच के निकल लिए। जो कहते थे कि Yes Bank के शेयर मेरे लिए गोल्ड माइन है, मैं अपने बच्चे के बच्चों को दूंगा इसके शेयर्स, और उनके इसी स्टेटमेंट के नौ महीने में ही वो सारे शेयर्स बेचकर भाग गए यहाँ से। म्यूचुअल फंड के पास ज़ीरो पॉइंट फोर्टीन परसेंट का स्टेक है, डोमेस्टिक के पास forty two point zero six percent का स्टेक है। डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन में कई सारी जो अदर्स में जो आप देख रहे हो उसमें बैंक्स है, एसबीआई से लेकर कई सारे एचडीएफसी से लेकर कई सारे बैंक्स हैं जिन्होंने Yes Bank में तब निवेश करा था जब Yes Bank क्राइसिस आया था और दस रुपये के भाव पर इक्विटी खरीदी गई थी। यहाँ पर दस हज़ार करोड़ रुपए इन्फ्यूज़ करे गए थे यहाँ पर। और देखिए अभी जो लेटेस्ट अपडेट यहाँ पर चल रही है वो Yes Bank के बिकने को लेकर है। देखिए Yes Bank में अभी हाल फिलहाल में ही अपडेट्स थी कि एसबीआई सोच रहा है कि इक्यावन परसेंट का स्टेक यहाँ पर बेचा जाए। हालांकि एसबीआई के पास इक्यावन परसेंट स्टेक है नहीं, लेकिन एसबीआई और बाकी बैंक मिलकर ये कर सकती है। लेकिन उन सबका मिलाकर भी 51% स्टेक नहीं होगा, लेकिन थोड़ा बहुत यहाँ वहाँ से करके जुगाड़ करेंगे, ये कुछ भी होगा, लेकिन 51% का स्टेक यहाँ पर बेचने का प्लान है इनका। और कोई बड़ा प्रमोटर कह लो या फिर इन्वेस्टर कह लो या फिर कोई कह लो कि वो यहाँ पर आएगा और इसको खरीदेगा, अक्वायर करेगा। अगेन मैं कह दूँ ये बहुत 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 लंबा प्रोसेस है, बहुत लंबा प्रोसेस है ये, और जो भी आएगा उनको बहुत सारा पैसा स्पेंड करना पड़ेगा, लेकिन बहुत लंबा प्रोसेस है, बहुत लंबा टाइम के लिए वेट करना पड़ेगा। यहाँ पर एफ आई के पास 23.79% का स्टेक है, रिटेल और अदर की मिलाकर 22.21% की होल्डिंग, अदर पार्टीज 11.90% का स्टेक लेकर यहाँ पर बैठे हुए हैं। और देखिए Yes Bank में अभी के लिए इतना ही कहूँगा कि अभी मुझे लगता है कि अगर आप ग्राफ देख रहे हो तो अभी तो गिरावट की शुरुआत हुई है। इससे पहले अगर आप देखो जो तेज़ी आई थी, काफ़ी अच्छी तेज़ी थी ये, गिरावट आई, तेज़ी दिखाई और 25 पे या 20 से अब अब गिरावट की शुरुआत हुई है। बस एक रुपये ही तो गिरा है ये, अभी थोड़ा सा और डिक्लाइन यहाँ पर एक्सपेक्टेड है। मुझे लगता है कि यहाँ पर जो खरीदारी करने के मौके किसी को ढूंढने चाहिए वो 20 से लेकर 21 रुपये के आसपास बनते हैं। अगर उस रेंज में ये जाता है तो वहाँ से Buy on Dips की शुरुआत हो सकती है। अगेन मैं यहाँ पर वर्ड इस्तेमाल कर रहा हूँ Buy on Dips. किसी भी एक लेवल पर बहुत सारे शेयर्स खरीद के मत बैठ जाना, क्योंकि खबरों के ऊपर बहुत कुछ डिपेंड करेगा, जो बिकने को लेकर है उसके ऊपर बहुत कुछ डिपेंड करेगा यहाँ पर। तो वेट एंड वॉच। लेकिन हाँ, अगर आप यहाँ पर बाई करके चल रहे हो तो अगेन आपका जो नज़रिया है वो लॉन्ग टर्म का होना चाहिए, वेरी लॉन्ग टर्म का, कम से कम 3-4 साल का आपका नज़रिया होना चाहिए, तो ही यहाँ पर अप्स एंड डाउन्स में आप सर्वाइव कर पाओगे। अगर आप यहाँ पर 2-3 महीने के लिए आ रहे हो तो भाई कोई तुक नहीं बनता, कोई पॉइंट नहीं है यहाँ पर एंट्री करने का, दूर बैठो तमाशा देखो। लेकिन अगर आपका नज़रिया 2-3 साल का है तब अगर आप चाहो तो अगर ये 20 से 21 के रेंज में जाता है वहाँ से Buy on Dips की शुरुआत हो सकती है। अगर ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है, कोई भी इन्वेस्टमेंट एडवाइस नहीं है। वीडियो को यहीं पे एंड करूँगा। पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करें। चैनल पर अगर पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Yes Bank के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। Thank you.